नमस्कार। आज हम इस हथेली पर एक विशेष आंशिक विश्लेषण करने जा रहे हैं और विश्लेषण का विषय है हमारी हथेली पर उभरने वाले कुछ शुभ लक्षण जो इशारा करते हैं कि जातक कितना धनवान बनेगा, ज़िंदगी में कितना सफल होगा। वास्तव में हम लोग ना एक बड़े भौतिकवादी युग में रह रहे हैं, मेटलिस्टिक वर्ल्ड, जहाँ पर पैसा नेक्स्ट टू गॉड बन गया है और कईयों के लिए तो मनी इज़ गॉड. ऐसे युग में जातकों के मन में ये जिज्ञासा उत्पन्न होना कि भविष्य में उनकी हथेली पर कुछ लक्षण उभर रहे हैं जो इशारा कर सकें कि जातक कितना धनवान बनेगा। आज हम उन्हीं लक्षणों के बारे में बात करेंगे। बेसिक लक्षण, सामान्य लक्षण, हर धनी के हाथ में ये तो होने ही चाहिए। सबसे पहली चीज, हथेली का भारीपन देखिए। भारीपन मतलब हथेली कितनी मोटी, मोटी कब होगी? जब हथेली पर उभरने वाले सारे पर्वत या ऑलमोस्ट सारे पर्वत वेल डेवलप्ड होंगे, सुविकसित वेल डेवलप्ड होंगे तो पर्वतों पर उभार होगा, उभार हुआ तो हथेली भारी हो गई, मोटी हो गई। सुविकसित पर्वत हैं तो उससे संबंधित ग्रह हमको सपोर्ट कर रहे हैं, हमारे अनुकूल हैं, तो जिंदगी में जो भी हमें मिलना है ग्रहों के शुभ स्थान पर होने के कारण वो बहुत पॉजिटिव मिलेगा। तो हथेली भारी पहला लक्षण, जातक धनवान बनेगा ही बनेगा। अब लक्षण नंबर दो, अब देखिए हथेली का रंग कैसा है और इस हथेली का रंग जस्ट ऑसम, गेहुआ सा, गुलाबी सा, हल्का गुलाबी सा, और हल्का गुलाबी रंग सर्वोत्तम माना जाता है जहां तक बात प्रॉस्पेरिटी की है।
तो हथेली हमारी हल्की गुलाबी हो, जातक संपन्न बनेगा ही बनेगा। आगे चलिए, लक्षण नंबर तीन, हथेली पर अंगूठे के नीचे इस शुक्र पर्वत को देखिए। यदि शुक्र पर्वत अच्छा उभरा हुआ है, सुविकसित, वेल डेवलप्ड, तो यह भोगों का राजा है। भोग के लिए प्रॉस्पेरिटी होनी ही चाहिए, संपन्नता होनी ही चाहिए। कहीं से भी आए, आपके जीवन में धन आएगा ही आएगा, क्योंकि लग्जरी तो आपकी हथेली पर लिखी है, वो तो आनी है। धन से आएगी तो धन का सोर्स कुछ भी रहे, आपकी जिंदगी में धन आएगा ही आएगा, पक्का निश्चित। अगला पॉइंट देखिए, अब हथेली के बीचों बीच भाग्य रेखा को देखिए। अगर भाग्य रेखा मणिबंध के पास से निकल रही है और शनि पर्वत तक पहुँच रही है, मणिबंध के पास केतु, केतु अगर सुविकसित, ऐसे ही ऊपर शनि पर्वत वो फ्लैट, बहुत ही शुभ। शनि पर्वत पर कोई अशुभ निशान नहीं। और भाग्य रेखा स्पष्ट, पतली, निर्दोष, कहीं से खंडित नहीं, फीकी नहीं, किसी आड़ी रेखा से कटी नहीं, कोई मोल वगैरह भी नहीं, तो भाग्य रेखा बहुत ही अच्छी। और हथेली पर भाग्य रेखा होना अपने आप में सफलता की निशानी, जातक सफल होगा। अगर शनि पर्वत भाग्य रेखा अच्छी है तो धन के मामले में जातक बहुत ही भाग्यशाली, जातक के जीवन में धन आएगा ही आएगा, स्रोत कुछ भी रहे लेकिन धन तो आना ही आना, जातक को सफल बनना ही बनना। भाग्य रेखा भाग्य हमें अनुकूलता देता है, जो हम प्रयास करते हैं ना वो निष्फल कम होते हैं, अनुकूलता मिलती है, प्रयासों को सफलता मिलती है। प्रयासों को सफलता मिली तो आप सफल, सफल तो आपके पास सांसारिक उपलब्धियाँ, इसके बाद देखिए नंबर पाँच पर सूर्य पर्वत को, यह भी फ्लैट ही होता है और फ्लैट को ही शुभ माना जाता है। ऐसे फ्लैट सूर्य पर्वत पर जहाँ पर कोई अशुभ निशान नहीं और सूर्य रेखा उभर रही हो, पतली, स्पष्ट, निर्दोष, बहुत ही शुभ। जिस कालावधि में ये सूर्य रेखा उभर रही है, इस हथेली में उभर रही है 25-26 के आसपास, तो जब भी आपकी सूर्य रेखा उभरे तो पक्का मान लीजिए उस काल अवधि में आपने जो भी प्रयत्न किए हैं, जो भी प्रयास किए हैं, जो भी अनुकूलता मिली है, अब उस अनुकूलता को, उस सफलता को सांसारिक उपलब्धियाँ मिलनी शुरू हो जाएँगी। तो 25 के बाद जातक की जिंदगी में भाग्य उदय शुरू। अब जातक को सफलता तो मिलेगी जिस काम में वो है, साथ में संपन्नता भी मिलेगी। संपन्नता, धन जायदाद जातक खूब कमाएगा 25 के बाद। जहां जहां आपकी भाग्य रेखा बहुत ही स्पष्ट, उस उस काल अवधि में जातक खूब कमाएगा, संपन्नता, धन, सफलता। जब सफलता मिली, धन आया, साथ में सम्मान भी लेके आएगा, इज्जत भी लेके आएगा, और इज्जत के साथ यश भी आता है, नाम, रिगार्ड, प्रेस्टिज। तो 25 के बाद जातक का भाग्य उदय होना निश्चित। जिस काल अवधि में सूर्य रेखा उभर रही है, आपका भाग्य उदय हो गया, आपके प्रयासों को सफलता मिली, सफलता आपको संसारिक उपलब्धियां दिलाएगी। आप सफल, आप धनी, आप इज्जतदार, आप यशवान। अब जिंदगी अपने आप में पूरी हो गई, क्योंकि आज के युग में सफल होने का एकमात्र जरिया वो है जातक ने धन कितना कमाया, इज्जत कितनी कमाई और जातक कितने लोगों के द्वारा जाना गया।
तो हथेली पर अगर ये पाँच लक्षण भी शुभ अवस्था में हैं तो आज कैसा भी हो, लेकिन कल पैसे के मामले में बहुत ही शानदार, आप धनवान ज़रूर बनेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, शुक्रिया।